Uttarakhand में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक दलों ने अपनी कमर कस ली है। जहां एक तरफ कांग्रेस पहाड़ों पर पंजा मारने की तैयारी कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के सामने अपनी सत्ता बरकरार रखने की चुनौती है। लेकिन अपने किले को बचाना बीजेपी के लिए इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि विपक्षी दलों के साथ-साथ बागी नेता पार्टी की परेशानी को बढ़ाने में जुटे हैं, जिन्हें रोकने के लिए बीजेपी लगातार कोशिश कर रही है।
Uttarakhand विधानसभा चुनाव में बीजेपी जीत की ताल ठोक रही है। पार्टी का दावा है कि वो पिछले बार की तरह इस बार भी प्रचंड जीत हासिल करेगी, लेकिन इस राह में अपने नेता ही बागी बनकर कांटे लगा रहे हैं। जहां पहले मंत्री हरक सिंह रावत ने मोर्चा खोला, तो वहीं अब दूसरे नेता भी हल्ला बोल के लिए तैयार हैं। यही बगावत बीजेपी के लिए परेशानी का सबब बन गई है, इसीलिए पार्टी उन्हें रोकने की कोशिश कर रही है। जानकारी के मुताबिक पार्टी ने दिल्ली, हरियाणा और हिमाचल जैसे राज्यों से पर्यवेक्षकों को राज्य में तैनात किया है। राज्य में नियुक्त पर्यवेक्षकों की संख्या डेढ़ सौ के करीब है। उन्हें जिला प्रभारी और विधानसभा प्रभारियों के साथ तैनात किया गया है। बताया जा रहा है कि संगठन के कामकाज के साथ साथ इन पर्यवेक्षकों का मुख्य काम विधानसभा स्तर के नेताओं पर नजर रखना है। ये विधानसभा क्षेत्र की हर गतिविधि पर नजर रखेंगे और अपनी रिपोर्ट पार्टी को देंगे। इसके साथ ही पर्यवेक्षक स्थानीय स्तर पर पार्टी के नेताओं की पैठ को लेकर भी अपना फीडबैक पार्टी को देंगे। असल में पार्टी इनके जरिए विधानसभा स्तर के नेताओं को ये संदेश भेजना चाहती है कि उनकी हर गतिविधि की खबर पार्टी के पास है। बागियों को रोकने के लिए जहां बीजेपी दिग्गजों की तैनाती कर रही है, तो वहीं उसने हर विधानसभा में संभावित बागियों की सूची भी बनानी शुरू कर दी है। अब इस एक्शन से साफ है कि पार्टी को बागियों से हार का डर सता रहा है, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि बागी ही राजनीतिक दलों का खेल बिगाड़ते हैं और अब की बार बीजेपी पर ये भारी पड़ सकते हैं। DB Live की रिपोर्ट।